हेलो भाई, मेरा नाम है Harsh sharma. भाई, आज मैं आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आया हूँ। भाई, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अप्रैल के महीने में कौन सी कंपनी ने कितनी गाड़ी बेची है। भाई, वैसे तो गाड़ियों की ज़्यादा सेल्स नहीं हो पा रही, या तो सेमीकंडक्टर चिप की की कमी होने के कारण कह सकते हैं आप। तो इसके बाद भी ज़्यादा डिलीवर हो नहीं पा रही गाड़ी कंपनी से। तो फिफ्टींथ पोजीशन पर बात करते हैं तो फिफ्टींथ पोजीशन पर आती है सिट्रन भाई, जिसकी कुल इक्यावन यूनिट्स बिकी है। भाई, ये 2021 में कंपनी इंडिया में आई है। पर्सनली मैंने भी अभी इसकी रोड पे ज़्यादा गाड़ी नहीं देखी, ज़्यादा क्या एक भी नहीं देखी अभी खुद बताऊँ तो। भाई ट्रस्ट बनाने में टाइम लगता ही है, देखते हैं क्या करती है सिट्रन कंपनी। और फोर्टीन पोजीशन की बात करते हैं तो आती है फोर्स मोटर्स, जिसकी 280 यूनिट बिकी है। और इसके अगर मैं हॉट सेलिंग प्रोडक्ट की बात करता हूँ तो आती है फोर्स की गुरखा, जो कि अपने सेगमेंट में थार को कम्पीट करती है। भाई फीचर्स वाइज तो थार से कहीं भी आगे नहीं है, लेकिन स्पेस वाइज थार से ज़्यादा सही है गाड़ी। तो देख पाते हैं ये कंपनी अब क्या करती है। और देखा जाए तो अभी तो सिर्फ 280 प्रोडक्ट्स ही, 280 यूनिट्स ही इसकी ये अपनी हर महीने इसके आसपास निकाल पा रही है। और बात करते हैं थर्टीन पोजीशन की। थर्टीन पोजीशन पर आती है जीप, और इसकी अगर मैं सेल्स की बात करता हूँ तो इसकी अप्रैल में सेल हुई है आठ सौ छियासी यूनिट्स। और भाई ज़्यादातर सेल्स तो आपको पता ही है, इसकी जीप कंपास कुछ दिन पहले पिछले साल तो इसकी इस महीने में दो ढाई हज़ार तो जीप कंपास ही बिक गई थी, और इस मही इस महीने देख पा रहे हो कि सिर्फ आठ सौ छियासी यूनिट्स बिकी है। और भाई मैं बात करता हूँ तो ये एक अपनी एक और गाड़ी लॉन्च करने वाले हैं जीप मेरिडियन, जो कि अपने सेगमेंट में फॉर्चुनर और एम जी ग्लोस्टर जैसी गाड़ियों को कॉम्पीट करने वाली है। देखते हैं गाड़ी भी सक्सेसफुल हो पाती है या फिर फेल हो जाती है। और मैं नेक्स्ट बात करता हूँ तो नेक्स्ट पोजीशन पर आती है एम जी और मॉरिस गैराजेस। इसकी मैं सेल्स की बात करता हूँ तो 2008 यूनिट बिकी है। भाई जितने इनके प्रोडक्ट है इस कंपनी की ये गाड़ी भी अपनी नहीं निकाल पा रही है, सिर्फ 2008 unit. M G Hector, Hector plus, Astor, Astor EV. भाई देखा जाए तो ये कुछ भी सेल नहीं है जितने इनके पास अपने प्रोडक्ट है। पता नहीं क्या सेमीकंडक्टर चिप की के कारण मतलब बोल सकते हो, पता नहीं क्या रीज़न है। देखा जाए तो मेरे हिसाब से गाड़ी मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छी लगती है फीचर्स वाइज। अब देखना यह है कि आने वाले कुछ महीनों में एम जी कुछ कर पाती है या फिर ऐसे ही चलता रहेगा। अगर अब हम नेक्स्ट पोजीशन की बात करते हैं तो हमारी इलेवेंथ पोजीशन पर आती है निसान, जिसकी 2110 यूनिट बिकी है। और अगर मैं इसके हॉट सेलिंग प्रोडक्ट की बात करता हूँ तो है इसका निसान मैग्नाइट, जो कि वैल्यू फॉर मनी बताया जाता है। और इनके पास भी कोई ज़्यादा ऑप्शंस है नहीं, मैग्नाइट और वही पुरानी घिसी पिटी गाड़ी इनकी चलती आ रही है। इसकी वजह से इनकी सेल्स एक दो हज़ार दो हज़ार के आसपास, जैसे कि अभी आपने भी देखा, इतनी ही चलती रहती है। और एक न्यूज़ और इससे रिलेटेड, इसकी जो कंपनी है डैटसन, वो इंडिया से डिसकंटिन्यू हो चुकी है और ग्लोबली भी डिसकंटिन्यू कुछ दिनों में होने वाली है। और टेंथ पोजीशन की बात करता हूँ तो टेंथ पोजीशन पर आती है वॉक्सवैगन, जिसकी पैंतीस सौ सैंतालीस यूनिट बिकी है। और भाई ये गाड़ी काफ़ी सही बना रही है आज के टाइम में। और मैं इसके अप्रैल की पिछले साल यानी 2021 की बात करता हूँ तो एक डेढ़ हज़ार यूनिट से बिकी थी। और इस महीने की बात करता हूँ तो अभी आपने देखी होगी पैंतीस सौ सैंतालीस यूनिट बिकी है, डबल से भी ज़्यादा। और मैं इसी की सिस्टर कंपनी की बात करता हूँ तो नाइन्थ पोजीशन पर आती है स्कोडा, जिसकी इक्यावन सौ बावन यूनिट बिकी है। भाई, और मैं अगर इसके हॉट सेलिंग प्रोडक्ट की बात करता हूँ तो इसकी हॉट सेलिंग प्रोडक्ट है स्कोडा कुशैक, जो कि काफ़ी ट्रेंड में चल रहा है इस टाइम में, और अपने सेगमेंट में ये कॉम्पीट करती है क्रेटा को और सेल्टोस को। लेकिन उससे ऊपर तो ये जा ही नहीं सकती फ़िलहाल तो मतलब जा नहीं आगे आने वाले टाइम में चले जाती है तो पता नहीं। और नेक्स्ट पोजीशन की बात करते हैं तो आती है एट्थ पोजीशन पर रेनॉल्ट, जिसकी मैं अप्रैल की बात करता हूँ 2022 की सेल्स की तो पिछहत्तर सौ चौरानवे यूनिट इसकी बिकी है। और इस, ये ज़्यादा महँगी गाड़ी नहीं बनाती है ज़्यादा लो बजट गाड़ी बनाती है। और नेक्स्ट पोजीशन की बात करते हैं तो सेवन्थ पोजीशन पर आती है हमारी होंडा, जिसकी अठहत्तर सौ चौहत्तर यूनिट बिकी है अप्रैल 2022 में। भाई, इनके पास भी ऑप्शंस है ही नहीं, वही डब्ल्यू आर वी और बी आर वी को खींचे जा रहे हैं। इनका ये, इन्होंने कहा कि हम जल्दी एक ऐसी एस लॉन्च करने वाले हैं जो क्रेटा और सेल्टोस को कॉम्पीट करेगी, लेकिन अभी तक तो ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा। और नेक्स्ट पोजीशन की बात करते हैं तो सिक्स पोजीशन पर आती है टोयोटा। इसका भी वही होंडा वाला हाल है, इनके पास भी अपने तो ऑप्शंस है नहीं। मारुति की बलेनो पे ग्लेंजा लिख देंगे और ब्रेजा पे अर्बन क्रूजर लिख देंगे, अपनी डिज़ाइन इनके पास है नहीं। और इनकी दो सदाबहार गाड़ियाँ फॉर्चूनर और इनोवा क्रिस्टा। भाई, इन गाड़ियों की तो कोई सेल्स पे इफ़ेक्ट पड़ता नहीं है, जितनी बिकनी है हर महीने उतनी बिकनी ही है। और देखा जाए तो टोयोटा की से जैसे इनके पास ज़्यादा ऑप्शन है नहीं तो इसके हिसाब से भी इनकी सेल्स सही हो रही है। और अप्रैल 2022 की सेल्स की बात करते हैं तो इनकी पंद्रह हज़ार पिचासी यूनिट्स अप्रैल 2022 में बिकी है। और नेक्स्ट पोजीशन पर की बात करते हैं तो नेक्स्ट पोजीशन पर आती है हमारी किया मोटर्स, जिसकी अप्रैल के महीने में उन्नीस हज़ार उन्नीस यूनिट बिकी है। और अभी फ़िलहाल इनका हॉट सेलिंग प्रोडक्ट जो चल रहा है मार्केट में, वो चल रही है किया की कैरेंस। और किया कैरेंस पचास बावन या पचपन हज़ार के आसपास इसकी बुकिंग भी हो चुकी है। और इनकी सेल्टोस भी गाड़ी और सेल्टोस है और सोनेट है, जो कि काफ़ी ट्रेंड में चलती है मोस्टली, लेकिन अभी फ़िलहाल उसका ज़्यादा मतलब सेल्स चल नहीं रही। किया कैरेंस ज़्यादा लोग खरीद रहे हैं, किया किया की सेल्टोस और सोनेट की सेल्स पे काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ा है। लेकिन ये एक ऐसी कंपनी है जिसने लोगों पर अपना ट्रस्ट काफ़ी जल्दी बना लिया है। और मैं नेक्स्ट पोजीशन की बात करता हूँ तो आती है महिंद्रा, जिसकी अप्रैल 2022 में बाईस हज़ार पाँच सौ छब्बीस यूनिट बिकी है। इनके पास भी भाई ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है और ये एक गाड़ी को लॉन्च करने में काफ़ी टाइम लगा देते हैं। जैसे कि इन्होंने एक्स you सात सौ लॉन्च करी, लेकिन इन्होंने अपना ये ऐसा प्रोडक्ट निकाल दिया, इसका मार्केट में तोड़ ही नहीं मिल रहा। और अभी एक्स you सात सौ की तो आपको पता ही है, वेटिंग भी काफ़ी लंबी चल रही है। और फीचर वाइज इतने बजट में इससे कोई किसी भी कंपनी के पास इससे अच्छी गाड़ी मेरे हिसाब से तो है नहीं। और मैं इसके और भी गाड़ियों की बात करता हूँ, जैसे Mahindra Scorpio हो जाती है, उसकी सेल्स पे हर महीने कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और एक्स you we तीन सौ भी ठीक ठाक बिक जाती है, लेकिन ज़्यादा सेल्स नहीं हो पा रही है। और नेक्स्ट पोजीशन की बात करते हैं तो नेक्स्ट पोजीशन पर आती है टाटा, जिसकी अप्रैल 2022 में इकतालीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस यूनिट बिकी है। भाई टाटा अकेली ऐसी कंपनी है मेरे हिसाब से जो इन फ्यूचर मारुति को कॉम्पीट कर सकती है।
इसकी ये इनके पास ऑप्शंस काफ़ी ज़्यादा है और नेक्सोन जो अभी स्क्रीन पर आ रही है, इस टाइम पे ये टाटा की सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ी है और सबसे ज़्यादा क्या ओवरऑल भी बात करता हूँ तो नेक्सोन एक ऐसी गाड़ी है जो फोर्थ फिफ्थ पोजीशन पर हर महीने इसकी सेल्स हो जाती है और टाटा के लिए ऐसी कंपनी भी है जो ईवीज पे सबसे ज़्यादा ध्यान दे रही है। फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए अपनी गाड़ियों को लॉन्च कर रही है, जैसे टाटा की एक दो टिगोर और ईवी नेक्सॉन ईवी भी आ चुकी है। और अब देखना यह है कि आने वाले टाइम में टाटा की और ज़्यादा सेल्स बढ़ जाती है और वैसे तो ये सेकंड और थर्ड पे ही इनका इसका होंडा से कॉम्पिट कॉम्पिटिशन चलता रहता है। साथ ही जो बेस्ट पार्ट है टाटा की गाड़ियों का, वो सेफ्टी वाइज टाटा से मज़बूत और सेफ़ सेफेस्ट कार कोई नहीं बना रहा। इनकी हर गाड़ी की mostly four star five star rating रहती है। और अब सेकंड पोजीशन पे आ जाती है हमारी होंडाई जिसकी अप्रैल 2022 में इकतालीस हज़ार एक यूनिट बिकी है। और भाई इनका जो हॉट सेलिंग प्रोडक्ट है वो क्रेटा हो जाती है वेन्यू हो जाती है और भी इनके पास कई सारे ऑप्शंस है, जो ग्रैंड आई टेन नियोस भी इनकी सही बिक जाती है हर महीने। और देखा जाए तो ये और होंडा है और टाटा हर महीने इन दोनों में आपस में कंपटीशन चलता रहता है। कभी ये सेकंड पे तो वो थर्ड पे, कभी वो थर्ड पे तो ये सेकंड पे। और at the last and one of the favourite company of India is Maruti Suzuki जिसकी मैं अप्रैल 2022 की सेल्स की बात करता हूँ तो स्क्रीन पर आ रही होगी एक लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ पचानवे यूनिट्स इसकी बिकी है। और भाई टाटा को और होंडाई की दोनों की सेल्स को भी अगर आप ऐड कर लोगे और साथ ही एक दो कंपनी को और ऐड कर लोगे तो मारुति को नहीं कॉम्पीट कर पा रही है। और देखना है फ्यूचर में कौन मारुति को कॉम्पीट कर सकता है। मुझे तो ऐसा लगता है टाटा ही कर सकती है, क्योंकि वो फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए ईवीज पर ध्यान दे रही है। तो भाई आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। भाई चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लेना, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में and thanks for watching this video.